कि यदि आप लॉपड़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना हमरे एप को डाउनलोड करें और लॉपड़ें नमस्कार कल एक फोन आया जिस पर नमस्ते और नमस्कार पर एक सजेशन आया और उन्हें कहा कि आप नमस्ते की जगे नमस्कार किया करिए तो आज से हम एक नया वो शुरू करेंगे नमस्ते सदावसले मात्रभूमे इस मात्रभूमी को नमस्कार करते हुए हम शुरू करते हैं देखे कल मैंने दिल्ली सरकार के एक नोटिफिकेशन को LG ने अपास्त किया उस पर आपको एक लेक्षर पब्लिश किया था आज मैं थोड़ा सा देख रहा था तो मुझे लगा कि एक और मैं जज़्मेंट मिल गया ओनरेवल घॉट का दिली हाइकोर्ट का दिल्ली सरकार के खलाफ उससे पहले का वो जच्ज्मेंट है और इसी प्रकार का आदेश उस समय भी किया गया था दिल्ली सरकार के दौरा जिस सरकार के मनशुब्bag क्या मैं जो मैं बता रहा था कि सरकार के मन्सुबे मुझे ठीक नहीं लग रहे हैं सरकार के मन्सुब् JUDY जो उनका vôट बैंक है जो उनका مسληिम adequ bánh भी जो यहहां पर दंगों के दोशी है जो शाहिन बाग में दोशी है जो चांद सब्लाक में दोश्य हैं क्या उनको प्रोटर्ट करके एक Demography जैसे लोग इसको रच रहे हैं और उनको पता नहीं है कि ही मेगा इस जट्वनutन apology मखयर को हम एक संद एक साथ ऐस्प्रेंड करेंगे नो डाउट एक्स प्रेंड करने के साथ साथ मैं ये जानना चाहता हूं सरकार से कि दिल्ली की जो सरकार है उस सरकार ने ये सरकुलर दुबारा जारी कैसे कर दिया जब दिल्ली हाइकोट का ओर्डर ओलेडी आ चुका था आपके इस प्रकार के जज्जमेंट पर इस प्रकार के ओर्डर को दिल्ली हाइकोट ओले बिवार मन्नी अरिविंद केजरिवाल जी के साथ तो अरिविंद केजरिवाल जी प्रेसिडेंट से मिलने गए थे उसमें प्रणा मुखर्जी जी प्रेसिडेंट हुआ करते थे और मुझे खूब याद है कि उन्होंने एक Constitution का बेर एक्ट यानि कि Constitution उनको भेट किया था तो मुझे लगता है कि उस समय पड़ा मुखर्जी जी को भी अंदाजा रहा होगा Honorable President को कि ये वेक्टी जो है वो पड़ा लिखा जरूर अपने आपको कह रहा है लेकिन ये सम्विधान नहीं जानता है इसलिए इसको सरकार चलानी है तो इनको सम्विधान से चलानी चाहिए इसलिए इनको सम्विधान दे देना चाहिए हलाकि छे साल सरकार के साड़े पांच साल सरकार के हो गए हैं फिर भी सरकार अभी Constitution नहीं जान पाई कि लीगल सिस्टम कैसे चलता है जुडिशल सिस्टम कैसे चलता है और ये सारा प्रकरण होता क्या है फॉलो करना भी होता है केबल हमको तानाशाही ही करनी होती है क्या हमक कोच और नहीं करना होता है क्या हमको इस पर विचार नहीं करना चाहिए क्या हमारे विचार करने का करतब भी नहीं बनता है ये सारी चीज़ें दिल्ली के सरकार को सोच नहीं चाहिए मैं इस जड़मेंट का हवाला देता हूँ अनिIGH लिआ धूट ने 2018 और इसमें दिल्ली सरकार मतलब जो पेटिशनर थे पेटिशनर को जो विरोध में थे वो गवर्मेंट ऑफ दिल्ली एंड एंसीटी दिल्ली था इसलिए ये नहीं कहा जा सकता है कि नहीं ये हमारा आदेश नहीं था और ये आदेश तो मेडिकल आफिसर ने दे दिया या कैस नहीं होगा उसको नौन दिल्ली पेशेंट काउंट किया जाएगा और ये जो non-Dilli patient होंगे in patients को जो दिल्ली सरकार की facilities हैं जो hospitals की facilities हैं ये facilities नहीं दी जाएंगे challenge किया गया कि article 21 का उलंगन है challenge किया गया कि article 21 का उलंगन है और इसलिए ये मेरे fundamental rights को infring करता क्योंकि इसमें बहुत सारी कर देश के लोग यहां पर रहते हैं लेकिन वो मैं सुप्रीम कोड़ प्र涵ास चाहिए अब यहां पर सुप्रिम कर्थ में प्रेक्टिस करते हैं इसलिए क्या दिली सरकार या दिल्ली में मेरा इलाज नहीं होना चाहिए अगर मेरे पास यहां की वोटर आइड़ी नहीं और सुप्रीम कोट के या यहा पर एक बनाते हैं या रुखने की वेश्था करते हैं चेंबर बनाते हैं या नई दिल्ली में पूरे देश से लोगा आते हैं और वो नई दिल्ली में रुखते हैं वो ओफिस यहां पर खोलता है गाजियाबाद में रहता है नोईडा में रहता है यहां दिल्ली में ओफिस खोले हुए है ओफिस खोलने के वज़े से आपको टैक्स देता है उसको देना चाहिए था उत्तर प्रदेश सरकार को या रियना सरकार को वो आपको टैक्स देता है आ उस लेवर को यहाँ पर इलाज करवाने का अधिकार नहीं है क्योंकि वो तो अलेडी वहां कर रहता है अब ये दस्यून लाख लोग जो दिल्ली से चले गए ये लोग यहाँ का आईडी नहीं रखे होंगे इसमें कोई शक नहीं कि वो यहाँ पर आईडी नहीं रखे होंगे ये दस्यून लाख लोग जो दिल्ली में इंफेक्टेड हो गए ये उत्तरप्रदेश बिहार चारगंड चले गए और वहां पर एपडमिक फैला दिया गया है उनका इलाज करने की जिम्मवारी किसकी थी वो दिल्ली को समार रहे थे दिल्ली में रह रहे थे सपोज उन्होंने वोटर कार्ड भी दिल्ली में बनवा रखा होगा बहुत बड़ी आवादी में लेकिन वोटर कार्ड उन दो लोगोंने बनवा रखा होगा जो पती पतनी यहां पर रहते हैं या बच्चे रहते हैं उनके परिवार के लोग अगर आएंगे तो वो नॉन दिल्ली citizen count किये जाएंगे उनके मिलने वाले अगर उनसे मिलने आएंगे तो वो नॉन दिल्ली count किये जाएंगे और दिल्ली के स्पतालों में उनका इलाज नहीं हो सकता इन सब बातों को लेकर दिल्ली में दिल्ली हाई कोट में ये केस गया था क्योंकि आप दिखाने में तो कुछ बहुत कुछ दिखाते हैं लेकिन हकीकत में आपके जो दात है ना वो हाथी के दात की तरह हैं दिखाने के कुछ और खाने के कुछ और आप जो दिखा रहे हैं कि हम free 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 कर रहे हैं वह free actually दिल्ली में नहीं है आपने वोटर आइडी का एक चकर लगा दिया और वोटर आइडी अगर नहीं है तो आपको दिल्ली में इलाज नहीं मिल सकता हो सवाल यह आता है क्या दिल्ली सरकार ही केबल मुफ्त इलाज कर रही है मैं उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ उत्तर प्रदेश के प्रितेख डिस्टिक हॉस्पिटल प्रितेख गौर्णमेंट हॉस्पिटल में एक रुपए से लेकर दस रुपए का भी कितने का परचा बनता मुझे पता नहीं लेकिन एक रुपई से दस रुपए तक का परचा बनता था कभी 10 रुपए एक रुपए का अलग-अलग सरकारें करती रहीं लेकिन मैं जमाने से देख रहा हूं कि सारे सरकारी ही शपितालों में free सरकार में और counter पर जाये काउंटर पर आप एक रुपिया जमा करिए पर्चा बनवाईए और इसके लावा वो कुछ नहीं पूछते आप कौन है कहां से आए क्यों आए आप अपना कारण बताईए कारण बता कर पर्चा लीजे वो उस पर्चे पर लिख देते हैं गवर्चे नूब्र फला फला में डॉक्टर साँब बैठे होड़ है उस डॉक्टर के पास हम जाते हैं और वहां OPD करते हैं वो मैडेसिन लिख देता है उसी के पर स्वेकonn को होता है दिली होस्पिटल की वहां जाकर हम उससे समान ले लेते हैं समान लेने के बाद हम काम करते हैं अपना काम वहां पर कर रही है आप को यह नया काम कर रहे हैं क्या दिल्ली में मुझे लगता है कि मैं उत्तर प्रिदेश को भली बांती जानता हूँ इसलिए मैं कह पा रहा हूँ बाकी देश में भी इस प्रकार के सरकारी स्प्तालों में एटलीस दवा फ्री होगी आप कोई नया काम तो नहीं कर रहा है फिर आप ये रिस्ट्रिक्शन किस बात के लगा रहे हैं जिसमें आप कहते हैं कि नहीं दिल्ली जो है वो ऐसे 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 करके चलेगी और अब हाई कोट ने ओर्डर किया अब ये हाई कोट के ओर्डर के खिलाफ फिर से इस प्रकार का नोटिफिकेशन करना क्या ये कंटेंट अफ कोट की केटा करे में नहीं आ सकता क्या आप ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हाई कोट का मतलब कुछ नहीं मेरा मतलब सब कुछ केंदर की सरकार का मतलब कुछ नहीं मेरा मतलब सब कुछ और ये जो आपने किया ये करने के पीछे एक उद्देश था क्योंकि आपको मालूम था ये आपास तो होना ही है क्योंकि हाई कोट का ओर्डर पहले ही है इसलिए अगर LG उसको पास कर देगा तो हाई कोट में वो फिर चैलेंज हो जाएगा और हाई कोट में चुकी ओलड़ी एक ओर्डर हो चुका है इसलिए उसको एक दिन भी नहीं लगेगा उसको गैंसल होने में और LG ने तो केबल इतना काम किया है कि हाई कोट के ओर्डर को इंप्लिमेंट किया है आपके इस notification को cancel करके, बाकि उसने कुछ नहीं किया, तो ये actually आपका notification नहीं है, ये आपको अपनी responsibility से दूर भागने का एक साधन है, आप अपनी responsibility से सिर्फ भागना चाहते हैं, कि हम दिल्ली में, पहले तो दिल्ली में आपने कहा भौत है, भौत है, भौत है, तीस हजार, अभी जो नहीं सब खबरें आ रहे हैं, उसमें 8,864 बैड और 8,864 बैड में, में भी केबल कोविट के लिए आपने 4000 बैड छोड़े हुए हैं, अभी कहां आप दो लाख लोगों का इलाज करते घूम रहे थे, अभी आप 15 दिन पहले टीवी पर रोज आ रहे थे, खूब पूरा एक इस्पान निकाल चुके हैं, आपके पास फैसलिटी नहीं है, आज की तारीक में दिल्ली से 50% माइग्रेंट बाहर जा चुका है, बापस चला गया उत्तर प्रदेश में, और एपेडिमिक दिल्ली में इतनी तेजी से फैला हुआ है, देश में नम्मर वन पर लगवग आ रहा है, तो कोई आपके हां इलाज करवाने के लिए दिल्ली आना नहीं चाहता, और आप कहते है हैं कि हमने बॉर्डर सील किये, LG ने ये बॉर्डर सील करना, या दिल्ली के स्पालों में इलाज नहीं होना, या बाहर वालों के लाज, ये सिर्फ बहाना या देश को उलजाने के लिए आपके द्वारत दियेगे स्टेटमेंट है, इन रिस्पॉंसिबिल्टीज को आप सम के देगी, रेलवे के हॉस्पिटल्स देगी, या जो उन्होंने रेल कोच में बना रखे हैं, उनको प्रोवाइट करेगी, आप एक पर कहें तो, आपकी नाग नीची होती, आप नहीं कर पा रहे हैं, उत्तर प्रदेश सरकार, बंबई और दिल्ली से गए हुए सभी मज़ प्रदेश वाले सारा हैंडल कर लेंगे, जैसे आप 2 समस्या लेकिन आपको ये सुिकर करना पड़ेगा, कि हैप फेल हो गए हैं, आपको ये बताना पड़ेगा, कि हम अप नहीं कर सकते हैं, ड्रामे बाजी बंद करिए, इस समये, इस संकट के काल में, ये इन परा रोप लगाना उन पर रोप लगाना एल जी ने अपास्त कर दिया केंद्र सरकार ने कर दिया बीजेपी गॉर्मेंट कर रही अरे वो तो लगातार कह रहे हैं कि अगर आप नहीं कर सकते तो आप इस्तीफा दीजे और दिल्ली सरकार को हैंड ओबर करें हम कर लेंगे अगर ऐसा करने से आपके पॉलिटिकल विशिस पूरे नहीं होते ऐसा करके आप दिल्ली में जो इसलामिस्तान बनाना चाहते हैं वो इसलामिस्तान आप नहीं बना पाएंगे आप जो दिल्ली में राजिनीतिक खेल खेल रहे हैं वो नहीं खेल पाएंगे आपके अमतुल्ला जै या आपके बगल में लगी हुई हरियना सरकार आप उनको रिक्वेस्ट नहीं करेंगे और केंदर सरकार को भी रिक्वेस्ट नहीं करेंगे ऐसे लोकतंतर चलाए जाता है क्या लोकतंतर की खास बात है कि आज की तारीग में इस संकट से किसी तरह छुटका रहा हो हमारी अपनी जो इमेज है वो रहे चाए जाए हमें दिल्ली साफ हो जाए मेरी अब आप कहते हैं इंटरेशल फ्लाइट से यहाँ पर आती थी इसलिए ऐसा हो गया आप कह रहे हैं मंबई में इंटरेशल फ्लाइट साती इसलिए ऐसा हो गया क्या लखनू में इंटरेशल फ्लाइट नहीं आती क्या क्या चैन्ने में इंटरेशल फ्लाइट नहीं आती क्या या कोलकते में international flight नहीं आती अब तो इस समय की के अंदर सरकार की ऐसी योजना है कि हर एक स्टेट का जो एक मुख हवाइड़ा है वहाँ पर international flight आती है लेकिन दिल्ली में international flight इसलिए ज़्यादा आती है क्योंकि international investment थ्रू दिल्ली जाता है इसका tax आपको मिलता है क्योंकि international investment दिल्ल आता है तो राजधानी में अपना एक office खोलता है आपको tax देता है इसलिए वो जो direct वाले हैं वो तो अपने पने स्टेटों में चले जाते हैं लेकिन दिल्ली में जो आता है especially वो आपको tax देने के लिए आता है जिन पर आप ये लगा रहे हो अलजाम वो ही आपकी दिल्ली चलाते है इसलिए आपको शर्म करनी चाहिए कि ऐसी situation में आपके उपमुक्हमंत्री जिस तरह का बयान दे रहे हैं गैर जिम्मिदारावेन बयान दे रहे हैं अरे भया आप सेवा करने के लिए आये हैं आप अपनी हस्ती को भूल जाएए आपकी हस्ती कुछ है नहीं आपकी हस्ती दिल्ली के लोगों ने बनाई है आप ये अंदोलन करके दुनिया भर के fraud संसार को समझा कर और दुनिया भर के allegation जूटे जूटे लगा कर कि हम साथ हजार पेज की फायर करने जा रहे हैं कि हम तीन हजार पेज का अपने पास allegation सीला दिक्षित के खिलाफ है कि अपने पास ये अरुण जेटली के खिलाफ है कि अपने पास हम मानी के कहा है सब अपने बाद मैं माफियां सबसे मांगते हूँ मैं और माफिय मांगकर आप आज आप दिल्ली से माफिय मांगेंगे क्या अरे भया दिल्ली जनता जनातन है दिल्ली वालों ने आपको बनाया है इनको दो बख्त दो बिजली के बिलका इश्यू में पहले ही बता चुका हूँ दिली के दंगों का आपका कनेक्शन पहले ही बता चुका हूँ इसलिए मुझे लगता है कि आप नेतिकता के अधार पर आप कम से कम एक काम कर दीजे कि आप स्तीफा दे दीजे और इस्तीफा देने के बाद आप यहां से हट जाएए जिसको जो समालना होगा समल जाएगा दिल्ली बैसी राम भरो से चल रही है हम राम भरो से चल कर खुद ही कर लेंगे इस पर आपके जबाब चाहिए इस पूरी और्गनाजिशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे एप को डाउनलोड कर सकते हैं जिससे की लॉय स्टूडेंट्स को लॉयर्ट्स को और आम आदमी जो लॉय जानना चाहता है वो पेड प्लस फ्री क्लासिस का लाब ले सकता है